Hi friends, how are you? दोस्तों, आज के वीडियो का थंबनेल और टॉपिक आपके लिए एकदम ही अलग और थोड़ा अजीब लगेगा कि भला कोई फिल्म देखकर किसी का घर बर्बाद होने से कैसे बच सकता है। तो मैं आपको क्लियर करना चाहूंगी कि इस वीडियो को पूरा देखकर आपका ये डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। दोस्तों, हुआ यूं कि साल 1985 की बात है। खबर छपी कि गुजरात की किसी पारिवारिक अदालत के जज ने तलाक के लिए उनके पास पहुंचे एक मैरिड कपल को अगली तारीख पर आने से पहले फिल्म pyar jhukta nahi देखकर आने की सलाह दी और जब अगली तारीख पर दोनों जज के सामने पहुंचे तो न सिर्फ उन्होंने अपना मुकदमा वापस लिया बल्कि जज को thanks भी कहा अपनी मैरिटल लाइफ को बचाने के लिए। इस movie को देखकर उन्होंने फिर से एक साथ रहने का फैसला कर लिया था और सिर्फ यही एक केस नहीं बल्कि कई केसेस में और यहाँ तक कि काफ़ी सारे एनजीओज वगैरह में इस movie को मैरिड कपल के बीच लड़ाई झगड़े में बतौर समझौता यूज किया गया। mithun chakraborty और padmini kolhapure की ये फिल्म pyar jhukta nahi अपनी स्टोरी और अपने गानों के लिए खूब याद की जाती है। mithun और padmini की रोमांटिक जोड़ी और लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के म्यूजिक और शब्बीर कुमार, लता मंगेशकर और कविता कृष्णमूर्ति की आवाज़ों के कमाल ने इस फिल्म को हफ्तों तक सिनेमाघरों से उतरने नहीं दिया। tumse milkar na jaane kyun और भी कुछ याद आता है, चाहे लाख तूफान आए चाहे जान भी अब जाए, मिलके न होंगे जुदा आ कसम खा ले, तुम्हें अपना साथी बनाने से पहले मेरी जान मुझको बहुत सोचना है, dilbar janiya रूठने मनाने में न बीते ये जवानियां, ये सारे गाने सुनकर आज भी न चाहते हुए दिल रोमांटिक हो जाता है और एट्टीज़ के ज़माने में पहुंच जाता है। श्रीदेवी और रजनीकांत को लेकर इस फिल्म की रीमेक बाद में तमिल में बनी। श्रीदेवी ने इसके तेलुगु रीमेक में भी काम किया। कन्नड़ में इस फिल्म की रीमेक विष्णुवर्धन और भाव्या के साथ बनी थी और लोगों ने तो इसके नाम pyar jhukta nahi को भी काफी समय तक अच्छे से यूज किया था, क्योंकि उस टाइम अक्सर आपको पान या जनरल स्टोर की शॉप पर ये बोर्ड लगे दिख जाते होंगे कि प्यार झुकता नहीं और उधार बिकता नहीं। बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे कि यह फिल्म 1983 में बनकर तैयार हो गई थी, लेकिन दो साल तक इस फिल्म को कोई डिस्ट्रीब्यूटर खरीदने को तैयार नहीं था। केसी बोकाडिया ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था because mithun की इमेज इस फिल्म में बिल्कुल जुदा थी। इस movie से पहले mithun को लोग केवल एक डांसिंग और एक्शन स्टार के रूप में ही जानते थे और उस टाइम के बहुत सारे प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स और एक्टर्स mithun से काफी ज्वेलस भी हुआ करते थे because इस स्टार ने बहुत ही कम समय में बिना किसी गॉडफादर और हेल्प के सिर्फ अपने स्ट्रगल के दम पे सिर्फ Bollywood ही नहीं बल्कि हॉलीवुड तक अपने नाम को पहुंचा दिया था। कई बड़े नामी गिरामी लोग mithun को सक्सेस नहीं होने देना चाह रहे थे, इसलिए जब फिल्म बनकर तैयार हुई तो इसे डिस्ट्रीब्यूटर्स ही नहीं मिले। केसी बोकाडिया की कई कोशिशों के बाद भी इस फिल्म को कोई नहीं खरीद रहा था, क्योंकि हर किसी को डर था कि mithun की इस इमेज को कोई नहीं देखना चाहेगा। इसके बाद केसी बोकाडिया ने खुद इस फिल्म को रिलीज करने का मन बनाया और उनका यह निर्णय सही साबित हुआ। 11 जनवरी 1985 को रिलीज इस फिल्म ने सभी की किस्मत पलट दी। pyar jhukta nahi फिल्म 1977 में आई पाकिस्तानी फिल्म आईना का रीमेक थी। रिपोर्ट की माने तो यह फिल्म 50 लाख से भी कम बजट में बनी थी। वहीं इसने 2.5 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस किया और ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इतना ही नहीं, यह फिल्म उस समय डायमंड जुबली हिट थी जो 75 वीक तक चली थी। हालांकि according to some reports mithun से पहले यह फिल्म ऋषि कपूर को ऑफर हुई थी, लेकिन उन्होंने किसी वजह से मना कर दिया, जिसके बाद mithun इस फिल्म के हीरो बने। अगर mithun के शुरुआती करियर पर गौर करें तो disco dancer के अलावा उनकी जो फिल्म सबसे ज्यादा याद की जाती है वो है pyar jhukta nahi। यह हिंदी सिनेमा की उन आइकॉनिक लव स्टोरीज में शामिल है जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर बम्पर सक्सेस की थी। वैलेंटाइंस डे के मौके पर 1985 में आई mithun chakraborty और padmini kolhapure की फिल्म pyar jhukta nahi ने हिंदी सिनेमा में प्यार को एक नई तरह से परिभाषित भी किया। इस फिल्म में दोनों स्टार ने पहली बार साथ में स्क्रीन शेयर की थी। इस movie के बाद इस रोमांटिक कपल ने बहुत सारी सुपरहिट movies Bollywood film industry को दी। pyar jhukta nahi फिल्म ने mithun chakraborty को रातों रात सुपरस्टार बना दिया। इस movie से पहले उनकी फैन फॉलोइंग केवल मेल में ही ज्यादा थी, मगर इस movie में उनके रोमांटिक चॉकलेटी स्टाइल से उनकी फीमेल फॉलोइंग बहुत ज्यादा बढ़ गई और लड़कियां भी उनकी दीवानी हो गई। आपको यह खबर कैसी लगी, हो सके तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Bollywood की इसी टाइप की मसालेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।